नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली update long range air defence system की तरफ से है। वर्तमान अगर Indian एयरफोर्स की सबसे ज़्यादा दूरी तक स्ट्राइक करने वाले एयर defence सिस्टम की बात करें तो वो एस फोर हंड्रेड सिस्टम है और अभी भारत के पास एस फोर हंड्रेड सिस्टम की तीन रेजिमेंट ऑपरेशनल कंडीशन में है और बाकी दो रेजिमेंट की डिलीवरी अभी लगभग दो साल के लिए डिले हो चुका है, क्योंकि रशिया और यूक्रेन के बीच जो लड़ाई चली उस वजह से रशिया इसको अभी टाइम पर डिलीवर नहीं कर पा रहा है। अब जैसे कि अभी ज़्यादातर इंडिजिनस सिस्टम पर फोकस किया जा रहा है तो DRDO की तरफ से भी अभी प्रोजेक्ट कूसा के अंदर LRSAM और XRSAM जैसे दो अलग-अलग long range air defence system को डेवलप करने की कोशिश किया जा रहा है, जिनकी रेंज 250 किलोमीटर से लेकर 350 किलोमीटर तक होने वाली है और ये हमारी देसी एस फोर हंड्रेड सिस्टम होने वाली है। अब इन सिस्टम को दो हज़ार उनतीस तक फुली ऑपरेशनल करने का प्लान किया जा रहा है। अब ऐसे सिस्टम को डेवलप करने से पहले इसमें इस्तेमाल होने वाली इंटरसेप्टर मिसाइल के अलावा जो सबसे बड़ी चीज़ है वो इसका मेन रडार होने वाला है, जो कि लगभग 350 से 400 किलोमीटर की दूरी से दुश्मन की फाइटर जेट को डिटेक्ट कर पाएगा। इसके लिए अभी DRDO की तरफ से LRSAM के लिए एक लॉन्ग रेंज की High power radar को डेवलप करना Start किया गया, जो कि एक मोबाइल प्लेटफॉर्म होने वाला है, जिस वजह से इसको LRSAM या XRSAM की बैटरी के साथ ट्रांसपोर्ट किया जा सकेगा और ये इनका primary search and track radar होने वाला है। इस रडार का वजन करीब 30 टन तक होने वाली है, जो कि करीब 10 मीटर के आसपास लेंथ में लंबा होने के साथ साथ 6 मीटर के आसपास वाइड होने वाला है। इसकी एक्चुअल रेंज क्या होने वाले तो फिलहाल बताया नहीं गया, लेकिन उम्मीद किया जा रहा है कि इसका रेंज 400 से 500 किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और ये रडार एक मॉडर्न AESA radar होने वाला है, जिस वजह से stealth fighter jet, ballistic missiles, cruise missiles, UAVs और प्रिसिशन गाइडेड मुनिशन को डिटेक्ट कर पाएगा। अगला अपडेट Pakistan की तरफ से है और अभी हम Pakistan एयरफोर्स के बारे में बात करने वाले हैं। रिसेंटली Pakistan की एयरफोर्स की तरफ से एक वीडियो को रिलीज किया गया था, जिसमें Pakistan की air chief marshal Zaheer Ahmed की टाइम पर पाकिस्तानी एयरफोर्स किस तरीके से मॉडर्न सिस्टम को एक्वायर कर रही है और किस तरीके से पाकिस्तानी एयरफोर्स को मॉडर्नाइज किया जा रहा है, इसके बारे में कुछ आइडिया दिया जा रहा है। इस वीडियो में Pakistan की तरफ से अपनी फ्यूचर फाइटर जेट्स के बारे में भी कुछ आइडिया दिया गया है, जिससे साफ हो चुका है कि Pakistan अभी china से FC-31 को एक्वायर करने वाला है। FC-31 जो कि china का दूसरा 5th generation fighter jet है और china इसको मेनली एक्सपोर्ट करने के लिए बना रहा है, तो Pakistan इसको अभी बड़ी मात्रा में एक्वायर करने के बारे में सोच रहा है। और कुछ एस्टिमेशन के मुताबिक Pakistan अभी अपनी पूरी एफ सिक्सटीन फ्लीट को FC-31 से रिप्लेस करने वाला है, जिसमें इनिशियली वो 60 के आसपास FC-31 को एक्वायर करने वाले हैं। इसके बाद आगे चल के नंबर 100 से ज़्यादा भी हो सकता है। अब भारत के लिए Pakistan का कोई भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को एक्वायर करना बहुत ही बड़ी परेशानी की बात होने वाली है, लेकिन उससे भी ज़्यादा परेशानी की बात यह है कि Pakistan इन एयरक्राफ्ट को अभी 2030 से पहले इंडक्ट करने के बारे में सोच रहा है और इनको अभी Pakistan में लोकली मैन्युफैक्चर करने के लिए भी बातचीत किया जा रहा है। और अभी Pakistan की जो जे एफ सेवनटीन की मैन्युफैक्चरिंग लाइन है, उनकी प्रोडक्शन कंप्लीट होने के बाद वहां पर FC-31 की प्रोडक्शन को Start करने का प्लान किया जा रहा है। और अगर वो 2030 से पहले कोई भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को एक्वायर कर लेते हैं तो ये भारत के लिए बहुत ही बड़ी परेशानी होने वाली, क्योंकि हम अभी के हालात में 2034 से पहले या 2035 से पहले एमका को इंडक्ट नहीं करने वाले। और ऐसे में हमारे पास पाकिस्तानी एयरफोर्स के मुकाबले एक बहुत ही बड़ी डिसएडवांटेजेस रहने वाली, क्योंकि अगर इस दौरान फाइट होता है तो Pakistan के पास हमारे एयरक्राफ्ट के मुकाबले एडवांस फाइटर जेट मौजूद होने वाले, जो कि हमारे एयरक्राफ्ट को काफ़ी लंबी दूरी से डिटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा Pakistan आने वाले 10 सालों के अंदर करीब 100 से ज़्यादा नए मॉडर्न एयरक्राफ्ट को इंडक्ट करने के बारे में सोच रहा है, जिसमें जे टेन सी और F C thirty one main aircraft होने वाले हैं। और ये एक साथ भारत के लिए बहुत ही बड़ी चैलेंज क्रिएट करने वाला है, क्योंकि सिर्फ 36 रफाल इतने सारे एयरक्राफ्ट को काउंटर नहीं कर सकते और सुखोई जैसे बड़े साइज के एयरक्राफ्ट को FC-31 जैसे स्टेल्थ फाइटर जेट काफ़ी दूरी से डिटेक्ट कर लेंगे और किसी भी बीवीआर फाइट में हमेशा एडवांटेजेस को गेन करते रहेंगे। और ये Indian एयरफोर्स के लिए अभी एक वेकअप कॉल होना चाहिए, क्योंकि हमसे इतना कम बजट होने के बावजूद भी पाकिस्तानी एयरफोर्स Indian एयरफोर्स से पहले फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को हासिल करने की कोशिश कर रहा है, जबकि हम पिछले 10 से 15 सालों से एक ही टेंडर यानी कि मल्टी रोल कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर को फाइनल नहीं कर पा रहे और एमका को बनाने में अभी 10 साल और लगने वाले। ऊपर से हमें जिद पकड़कर बैठे हुए हैं कि हम कोई भी foreign origin fifth generation fighter jet को नहीं खरीदेंगे, जो कि अभी के हालात में हो सकता है कि बहुत ही बड़ी गलती साबित हो सकता है, क्योंकि अभी पहले से ही china के पास 250 से ज़्यादा जे ट्वेंटी मौजूद है और 2030 तक china के पास इससे 500 से ज़्यादा फाइटर जेट मौजूद होंगे। और 2030 तक अगर Pakistan की बात करें तो उनके पास भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट मौजूद होंगे। तो ये उनके लिए एक बहुत ही बड़ी गोल्डन पीरियड होने वाला है, जहां पर वो भारत के अगेंस्ट में जा सकते हैं और भारत पर एक साथ हमला करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइमलाइन के अंदर हम Pakistan और china के मुकाबले लगभग एक दशक पीछे रह जाएंगे और ये उनके लिए एक बहुत ही बढ़िया मौका होने वाला है जहां पर वो भारत को दबाने की कोशिश कर सकते हैं। अगला अपडेट BMP-2 vehicle की तरफ से है। BMP-2 वर्तमान Indian आर्मी की प्राइमरी इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल है, लेकिन जैसे कि इन व्हीकल की टेक्नोलॉजी 1980s के दौर की थी तो इनकी टेक्नोलॉजी काफ़ी पुरानी हो चुकी है। हालांकि इनको वक्त वक्त में अपग्रेड किया गया था, लेकिन फिर भी इनकी टेक्नोलॉजी अभी मॉडर्न टेक्नोलॉजी से लगभग 10 से 15 साल पुरानी हो चुकी है। तो अभी इसी वजह से defence मिनिस्ट्री की तरफ से हमारे एग्जिस्टिंग BMP-2 vehicles को अपग्रेड करने का प्लान किया जा रहा है। अब इसका एक कारण future infantry combat vehicle project का डिले होना भी होने वाला है। तो दो महीने पहले ही कैबिनेट कमेटी की तरफ से BMP-2 vehicle को मॉडर्न सिस्टम के साथ अपग्रेड करने के लिए अप्रूवल दिया गया था और अभी इन व्हीकल को कंप्लीटली इंडिजिनस सिस्टम से अपग्रेड करने का प्लान किया गया है, जिसमें कुछ सिस्टम DRDO की तरफ से डेवलप किया गया और कुछ सिस्टम हमारे कुछ प्राइवेट सेक्टर कंपनीज की तरफ से डेवलप किया गया है। इसमें पहली बार बेंगलोर के कंपनी पिनाका एरोस्पेस भी पार्टिसिपेट करने वाली है, जो कि BMP-2 vehicle के लिए fully indigenous automatic transmission control unit को, इंटीग्रेटेड स्टीयरिंग और ब्रेकिंग सिस्टम को और ऑप्टिमल पावर डिलीवर सिस्टम को प्रोवाइड करने वाला है, जो कि हमारी BMP-2 vehicle की ऑपरेशन को बहुत ही आसान करने वाला है। इसके बाद अभी BMP-2 vehicle में modern night vision system, modern fire control system, upgraded communication system और एनहांस्ड एमो प्रोटेक्शन को भी इंटीग्रेट करने का फैसला किया जा रहा है, जिससे BMP-2 vehicle की डिफेंसिव मूवमेंट और ऑफेंसिव कैपेबिलिटी तीनों बेहतर होने वाले हैं। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।